गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन अभी हिंदी में हमने दो पार्ट हो गए हमारे, दो लेसन हो गए। पहला हो गया और दूसरा गिनती का था। वो गिनती आपको लिखनी है और उसमें तो कुछ ज़्यादा पढ़ने जैसा था नहीं। गिनती थी एक से पचास तक और उसके सारे एक्टिविटी भी थी तो वो आपको वर्कबुक में भी करनी है और टेक्स्ट बुक में भी करनी है, नोटबुक में नहीं करनी है। नोटबुक में हम अभी नहीं करेंगे, अभी आज हम तीसरा लेसन करेंगे जिसका नाम है नन्हा मुन्ना राही हूँ। ये एक देशभक्ति का गीत है, आपने सुना होगा कभी तो देखना। इस गीत में बालक सैनिक देश को आगे बढ़ाने की भावना व्यक्त करता है। मैंने बोला, पहले ही बोला कि देशभक्ति है, गीत है ये। इसका, इसके जो कवि है वो शकील बदायूनी, बहुत फ़ेमस है, बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छी अच्छी कविताएँ इन्होंने लिखी है देश के बारे में और और भी कहीं। तो इन्होंने ये कविता लिखी है, देशभक्ति का ये गीत लिखा है। और एक छोटा बच्चा है और वो सैनिक देश को कैसे आगे बढ़ा सकते हैं हम, इस तरह की भावना, अपनी खुद की भावना वो व्यक्त कर रहा है कविता द्वारा। उसकी इच्छा है कि आगे बढ़ते वक्त चाहे कितनी भी बाधाओं का सामना करना पड़े, फिर भी मंजिल प्राप्त न हो तब तक डट कर मुकाबला करना चाहिए। क्या करना चाहिए? उसकी क्या इच्छा है कि हमें आगे बढ़ना है, जीवन में हमेशा आगे बढ़ना है, और जब तक हमें मंजिल नहीं मिलती है तब तक शांति से बैठना ही नहीं है। जब तक मंजिल नहीं मिलती है तब तक चाहे कितनी भी मुसीबत आए, कितनी भी परेशानी आए, हमें उसका डटकर मुकाबला करना है और हमें मंजिल तक पहुंचना ही पहुंचना है। यही उसने बोला है और सबका हौसला बढ़ाया है। जो हम गीत गाएँगे तो सबका हौसला बढ़ाया है। दूसरा वो कहता है कि हमेशा देश में शांति बनी रहे, कभी लड़ाई झगड़ा या युद्ध न होना चाहिए, हमेशा देश में शांति बननी चाहिए, सब लोग एक दूसरे से प्रेम प्रेमपूर्ण व्यवहार करें, ऐसी ये बच्चे की भावना है। और ये सारी भावनाएँ उसने अपने ये कविता में व्यक्त की है। तो चलो हम ये कविता पढ़ेंगे अभी। नन्ना मुन्ना राही हूँ, देश का सिपाही हूँ। उसकी भावना देखो, इतना छोटा सा बच्चा है फिर भी उसको लगता है कि मैं देश की सिपाही की तरह है, मैं देश की सुरक्षा करूंगा, देश के लिए चाहे जो भी हो मैं करूंगा। बोलो मेरे संग जय हिंद जय हिंद जय हिंद। वो बोलता है मेरे संग जय हिंद बोलो। जय हिंद का अर्थ पता है ना तुम्हें? हिंद यानी भारत और जय એટલે भारत की जय हो। जय हिंद का अर्थ होता है भारत की जय हो।
रास्ते पे ना चलूँगा डर डर के। रास्ते पे यानी अपना जो रास्ता है वो रास्ता नहीं, मंजिल का रास्ता, आगे बढ़ने का जो रास्ता है, जीवन में जो आगे बढ़ने का रास्ता है, उसमें मैं डर डर के नहीं चलूँगा। चाहे मुझे जीना पड़े मर मर के। मर मर के जीना यानी मुसीबतों से सामना करना, मुश्किलों से भरा हो मेरा पूरा रास्ता अगर मुश्किलों से भरना है, भरा हुआ है, और मुझे ऐसा लगेगा कि जैसे आज मैं अगर मैं आगे चढ़ूँगा तो मैं मर जाऊँगा, इतनी मुश्किल रास्ता है, फिर भी मैं वो पार करूँगा और रास्ते पे मैं मंजिल तक बिना डरे चलूँगा। चाहे मुझे जीना पड़े मर मर के, चाहे मैंने कितनी भी मुश्किलों का सामना करना पड़े, मैं करूँगा पर डरूंगा नहीं। मंजिल से पहले ना कहीं लूंगा कहीं दम। जब तक मेरी मंजिल नहीं आती है मैं शांति से बैठूंगा नहीं। दम लेना यानी शांति से बैठना, हार जाना, हार मान जाना, दम यानी हार मान जाना। तो जब तक मुझे मंजिल नहीं मिलती मैं हार नहीं मानूंगा, मैं अपना श्वास रुक के मतलब उत्साह से आगे बढ़ता ही रहूंगा, मैं मंजिल तक पहुंचूंगा ही पहुंचूंगा। और जब तक नहीं मुझे मंजिल मिलती है तब तक मैं शांति से बैठूंगा नहीं, आगे ही आगे बढ़ता रहूंगा, आगे ही आगे बढ़ाऊंगा कदम। वही वो बोल रहा है कि आगे ही आगे मैं कदम बढ़ाऊंगा। तो कदम कैसे बढ़ाऊंगा? दहने बाएं दहने बाएं थम। जैसे सैनिक लोग आगे दहने बाएं, दहने यानी राइट और बाएं यानी लेफ्ट। आगे पहले राइट पैर आगे रखूंगा, फिर लेफ्ट पैर आगे रखूंगा। मतलब हम ड्रिल करते हैं ना, मार्च करते हैं, ड्रिल करते हैं, उस तरफ वो गाना गा रहा है कि दहने बाएं दहने बाएं थन, नन्ना मुन्ना राही हूँ देश का सिपाही हूँ। धूप में पसीना बहाऊंगा जहां। देखो अभी मेहनत करे बगैर तो आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। अगर आपको मंजिल पानी है, अगर कुछ बनना है तो आपको मेहनत तो करनी पड़ेगी। और मेहनत करने के लिए क्या करना पड़ता है? मेहनत करेंगे तो क्या होगा? पसीना बहेगा। अगर धूप में चलोगे, धूप में आगे बढ़ोगे तो धूप में पसीना बहाओगे, और ऐसे भी आप मेहनत करोगे तो आपको पसीना तो आएगा ही आएगा। तो जब तक आपका पसीना नहीं बहता तब तक आपको मंजिल नहीं मिल सकती। मतलब पसीना बहना का अर्थ है मेहनत करना। तो जब तक आप मेहनत नहीं करोगे आपको क्या होगा? मंजिल नहीं मिलेगी। तो इसने अभी एक किसान की तरह बताया है कि धूप में पसीना बहाऊंगा जहां। अगर धूप में मैंने पसीना बहाया यानी मेहनत की तो हरे हरे खेत लहराएंगे वहां। अगर मैं खेत में जाकर मेहनत की तो मैं वहां पे खेत लहराएंगे, हरे हरे खेत लहराएंगे। धरती पे पापी न पाएंगे जन्म। जो पापी होते हैं, दुष्ट होते हैं, शत्रु होते हैं, जिनकी भावना अच्छी नहीं होती है, उनको पापी कहा गया है। किसी की भी भावना अच्छी नहीं हो, किसी को बिना वजह परेशान करना, किसी की चीज़ों का हड़प लेना, ये सब पाप होता है। तो ऐसे पाप करने वाले लोग उनको पापी कहा गया है। तो धरती पे मैंने बोला कि अगर मैं अच्छे से जी जीऊँगा और जो पापी लोग हैं ऐसे लोगों को मैं जन्म ही नहीं लेने दूंगा, मैं सारे पापियों को नष्ट कर दूंगा। आगे ही आगे बढ़ाऊंगा कदम।
और मैं आगे ही आगे बढ़ता जाऊँगा। चाहे कुछ भी हो जाए, मैं आगे ही आगे बढ़ता जाऊँगा। कैसे आगे बढ़ेगा? दहने बाएँ दहने बाएँ, थम। नन्ना मुन्ना राही हूँ, देश का सिपाही हूँ। अभी वो उसका क्या सपना है? बड़ा होकर क्या बनेगा? बड़ा होके देश का सहारा बनूँगा। हमें सबको देश का सहारा बनना है। तो देश का सहारा कैसे बनेगा? कुछ अच्छे काम करके। ऐसा कुछ का नाम कमाना है कि देश का नाम रोशन हो जाए। कुछ अच्छे कार्य करने हैं कि जिसके देश का नाम हो, बड़ा हो जाए। जैसे आपने देखा होगा कि सचिन तेंदुलकर ने क्रिकेट में बहुत नाम कमाया तो पूरे विश्व में उसका नाम लिया जाता है। फिर कल्पना चावला, जिसने जो कहाँ गई थी? अंतरिक्ष में गई थी और उसमें भी नाम कमाया था, भारत देश का नाम रोशन हो गया। तो ऐसे बहुत से लोग हैं जिन्होंने देश का नाम रोशन किया। वैसे भी मैं भी बड़ा होके बहुत अच्छा नाम कमाऊँगा और देश को अगर मेरी ज़रूरत हो तो मैं देश के लिए देश का सहारा बनूँगा। देश के लिए मैं चाहे कुछ भी करूँगा। दुनिया की आँखों का तारा बनूँगा। दुनिया की आँखों का तारा कब बनते हैं? जब अच्छे कार्य करोगे तब दुनिया की आँखों का तारा बनेंगे। अच्छा नाम रोशन करोगे माता पिता का नाम रोशन करोगे तो अपने आप ही देश का नाम रोशन हो जाएगा और देश का नाम रोशन होगा तो सारे लोग तुम्हें यही नाम से जानेंगे कि ये तो भारतीय है, ये इंडिया का है तो इंडिया का नाम रोशन हो जाएगा और आप पूरी दुनिया के विश्व का विश्व का तारा बन जाओगे। रखूँगा ऊँचा तिरंगा हरदम, भारत का नाम हमेशा ऊँचा रखूँगा। ऐसे कार्य करूँगा कि दुनिया में मेरा नाम रोशन होगा और भारत का नाम आगे ही आगे रहेगा और हमारा जो तिरंगा है वो हमेशा ऊँचा रहेगा। यही इस कविता में कहा गया है। अभी देखो, आगे ही आगे बढ़ाऊँगा कदम, दहने बाएँ दहने बाएँ थम, नन्ना मुन्ना राही हूँ, देश का सिपाही हूँ। अभी शांति की नगरी है मेरा ये वतन। हम लोग क्या करते हैं? बहुत शांति से जीते हैं। भारत के लोग हैं ना, शांति से जीते हैं। हम ना ही किसी की चीज़ को लेने की कोशिश करते हैं, परंतु हमारी अगर चीज़ कोई लेगा तो हम उसको लेने नहीं देंगे। अगर भारत का जो नक्शा है, भारत का देश है, भारत देश में हम हम किसी और देश का देश हमारा हो ऐसा हम कभी नहीं चाहते हैं। परंतु कोई हमारे देश में गलत सोच से पैर रखो, रखेंगे कि ये भारत मेरा हो जाए या लड़ाई करेंगे तो हम उसको ये नहीं करने देंगे। पर हम शांति से समझाएँगे, सबको शांति से समझाएँगे। शांति की नगरी है मेरा ये वतन। हमारे देश के लोगों को शांति बहुत पसंद है और शांति से रहना पसंद है। बिना वजह लड़ाई झगड़ा करना उन्हें पसंद नहीं है। अगर कोई लड़ाई करता है तब भी हम उससे शांति से समझाने की कोशिश करते हैं। अगर नहीं समझेंगे तो ही हम लड़ाई करते हैं, अदरवाइज हम लड़ाई नहीं करते हैं। सबको सिखाऊँगा मैं प्यार का चलन। अगर बच्चे या बच्चा है वो प्यार का चलन सिखाता है, अगर ऐसे सारे लोग एक दूसरे से प्यार से रहेंगे, प्यार का चलन सिखाएँगे तो कभी लड़ाई होगी ही नहीं और सब लोग शांति से जिएँगे। और वो बच्चे की भी यही इच्छा है कि सब शांति से रहे और हमें भी शांति पसंद है और मैं सबको दुनिया में सबको शांति सिखाऊँगा, शांति से रहना सिखाऊँगा और प्यार का चलन सिखाऊँगा कि प्यार से कैसे रहते वो मैं सिखाऊँगा। फिर क्या होगा? दुनिया में गिरने नहीं दूँगा कहीं बम। दुनिया में कभी भी बम नहीं गिरेगा। बम नहीं गिरेगा यानी क्या? युद्ध नहीं होगा। जब युद्ध होगा तभी तो बम गिरेगा, पर सबको प्यार सिखाएगा बच्चा और सबको शांति से रहना सिखाएगा तो कभी भी लड़ाई नहीं होगी, युद्ध नहीं होगा और युद्ध नहीं होगा तो बम भी नहीं गिरेगा। सब लोग आराम से अच्छे से ज़िंदगी जिएँगे। आगे ही आगे बढ़ाऊँगा कदम, दाहिने बाएँ दाहिने बाएँ थम, नन्ना मुन्ना राही हूँ, देश का सिपाही हूँ, बोलो मेरे संग, जय हिंद जय हिंद। आई समझ में सारी कविता? अगर नहीं आएगी तो बार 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 इसको पढ़ना तो आपकी समझ में आ जाएगी। अभी मैं आपको एक बार गाना सिखा, पढ़ा, बोल के दिखाती हूँ। बहुत अच्छी इसकी आवाज़ आए, ये है, बहुत अच्छा राग है इसका, तो आपको सुनने में भी मज़ा आएगा। नन्ना मुन्ना राही हूँ, देश का सिपाही हूँ, बोलो मेरे संग जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद। रास्ते पे चलूँगा ना डर डर के, चाहे मुझे जीना पड़े मर मर के, मंजिल से पहले न लूँगा कहीं दम, आगे ही आगे बढ़ाऊँगा कदम, दाहिने बाएँ दाहिने बाएँ थम, नन्ना मुन्ना राही हूँ, देश का सिपाही हूँ, बोलो मेरे संग जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद। धूप में पसीना मैं बहाऊँगा जहाँ, हरे हरे खेत लहराएँगे वहाँ, धरती पे पापी न पाएँगे जन्म, आगे आगे बढ़ाऊँगा कदम, दाहिने बाएँ दाहिने बाएँ थम, नन्ना मुन्ना राही हूँ, देश का सिपाही हूँ, बोलो मेरे संग जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद। बड़ा होके देश का सहारा बनूँगा, दुनिया की आँखों का तारा बनूँगा, रखूँगा ऊँचा तिरंगा हरदम, आगे ही आगे बढ़ाऊँगा कदम, दाहिने बाएँ दाहिने बाएँ थम, नन्ना मुन्ना राही हूँ, देश का सिपाही हूँ, बोलो मेरे संग जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद। शांति की नगरी है मेरा ये वतन, सबको सिखाऊँगा मैं प्यार का चलन, दुनिया में गिरने नहीं दूँगा कहीं बम, आगे ही आगे बढ़ाऊँगा कदम, दाहिने बाएँ दाहिने बाएँ थम। नन्ना मुन्ना राही हूँ, देश का सिपाही हूँ, बोलो मेरे संग जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद जय हिंद। ये कविता आपको दो बार नोटबुक में लिखनी है। फिर ये शब्दार्थ है, ये भी लिखने हैं आपको नोटबुक में, ठीक है। इतना लिखना है और ये मैंने कविता आपको समझा दी है, उसको समझना है। फिर बाकी का हम दूसरे वीडियो में करेंगे, ठीक है।